पॉइंट थ्री का question number first. Question number first है हमारे पास, फाइंड करना है आपको। फर्स्ट पार्ट है वन अपॉन फोर ऑफ ए है वन अपॉन फोर, बी है थ्री अपॉन फाइव एंड सी है फोर अपॉन थ्री। मीन्स देखिए फर्स्ट पार्ट के भी अंदर तीन क्वेश्चन है यहाँ पर। वन अपॉन फोर निकालना है अपने को, किसका, वन अपॉन फोर का, one upon four of three upon five का निकालना है, वन अपॉन फोर निकालना है अपने को फोर अपॉन थ्री का, ठीक है। इनके सभी के पार्ट्स अपने को निकालने हैं। ऐसे similarly one upon seven of two upon nine निकालना है, one upon seven of six upon five निकालना है, one upon seven of three upon ten निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर अपन कैसे फाइंड करेंगे, तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट का अगर हम फर्स्ट पार्ट करें, कैसे करेंगे, तो आपको पता है ऑफ मीन्स क्या होता है, ऑफ मीन्स होता है मल्टीप्लाई, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ऑफ मीन्स क्या होता है, मल्टीप्लाई। तो वन अपॉन फोर यहाँ पर क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन वन अपॉन फोर मैं ए पार्ट करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो वन अपॉन फोर ऑफ ए अगर आप पार्ट की बात करें, फर्स्ट का ए अगर हम बात करें तो ए पार्ट क्या कह रहा है, one upon four of one upon four, यही कह रहा है, ठीक है। तो one upon four of means क्या होता है, मल्टीप्लाई वन अपॉन फोर। अब देखिए मल्टीप्लाई क्या कैसे करते हैं हम, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करते हैं, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। तो न्यूमरेटर वन है, यहाँ पर भी वन है, तो वन इंटू वन क्या होगा, वन होगा, एंड फोर इंटू फोर क्या होगा हमारा, सिक्सटीन होगा। तो वन अपॉन सिक्सटीन आंसर इसका आएगा, ठीक है। तो ए पार्ट कंप्लीट। अब बी पार्ट करते हैं। बी पार्ट में क्या है, थ्री अपॉन फाइव है, वन अपॉन फोर क्या आएगा, one upon four of three upon five निकालना है अब हमें, ठीक है। वन अपॉन फोर तो सब में चलेगा। अब देखिए यहाँ पर आपको पता है क्या, ऑफ मतलब मल्टीप्लाई एंड थ्री अपॉन फाइव, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करना है, वन इंटू थ्री करेंगे तो थ्री आएगा, फाइव इंटू फोर करेंगे तो हमारा ट्वेंटी आएगा, ठीक है। तो थ्री अपॉन ट्वेंटी इसका आंसर। अब सी पार्ट भी कर लेते हैं, तो सी पार्ट है हमारा वन अपॉन फोर ऑफ किसका, फोर अपॉन थ्री, ये लिख लीजिए फोर अपॉन थ्री। अब देखिए one upon four of means into four upon three. अब यहाँ पर मल्टीप्लाई मत करो, देखो यहाँ पर क्या करो, ऊपर न्यूमरेटर में फोर दिख रहा है, डिनोमिनेटर में आपको फोर दिख रहा है, कट कर दो सबसे पहले तो, ठीक है, क्यों रिड्यूस हो सकता है ना, क्या दिक्कत है, जहां पर रिड्यूस हो रहा है वहां पर रिड्यूस करो, तो फोर से फोर कट। ध्यान रखना न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर रिड्यूस होता है या डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर रिड्यूस हो सकता है, बट अगर यहाँ पर भी फोर होता इंटू फोर होता तो इनको आपको रिड्यूस नहीं करना है ऐसे, ये बात ध्यान रखना। एक न्यूमरेटर में वैल्यू है, एक डिनोमिनेटर में वैल्यू है, उसको आप रिड्यूस कर सकते हो, और वो भी मल्टीप्लिकेशन में होना चाहिए, ऐसा नहीं प्लस माइनस में इनमें चलेगा, ठीक है। कभी कभी स्टूडेंट क्या करता है, थ्री माइनस फोर और फोर प्लस थ्री या फोर प्लस एट, ऐसे कुछ भी कुछ भी लिखा हुआ है मान के चलो, और इसको रिड्यूस कर देता है माइनस फोर और इसको, नहीं, ये रिड्यूस नहीं होगा। रिलेशनशिप मल्टीप्लिकेशन की होनी चाहिए, मतलब यहाँ पर जो साइन होने चाहिए ये मल्टीप्लाई के होने चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर फोर से फोर रिड्यूस कर दिया तो वन और नीचे क्या बचा हमारा, थ्री बचा, तो वन अपॉन थ्री इसका आंसर आएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो आगे हमारा क्या है, सेकंड पार्ट, फर्स्ट का ही हमारा सेकंड पार्ट है। सेकंड पार्ट क्या है, वन अपॉन से, तो फर्स्ट का सेकंड पार्ट का भी हम ए पार्ट कर लेते हैं। तो ए पार्ट क्या बोल रहा है भैया, वन अपॉन सेवन ऑफ ए पार्ट है हमारा टू अपॉन नाइन। तो हम ए पार्ट को करने जा रहे हैं तो one upon seven of means क्या होता है मल्टीप्लाई एंड टू अपॉन नाइन। अब देखिए कुछ रिड्यूस हो रहा है क्या, नहीं रिड्यूस हो रहा है, तो टू इंटू अगर वन करें तो टू आएगा और सेवन इंटू नाइन करें तो कितना आता है सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, तो टू अपॉन सिक्सटी थ्री इसका आंसर है। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पर बी पार्ट भी हम कर लेते हैं। बी पार्ट क्या है हमारा सिक्स अपॉन फाइव है, तो सबसे पहले तो हम वन अपॉन सेवन लिखते हैं, ये तो लिखना होगा ना, तो one upon seven of six upon five लिखिए। ठीक है, अब ऑफ मतलब मल्टीप्लाई, तो वन अपॉन सेवन ऑफ की जगह हम मल्टीप्लाई एंड सिक्स अपॉन फाइव। अब देखिए यहाँ पर वन इंटू अगर सिक्स करते हैं तो सिक्स आएगा, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव आता है। क्लियर है बात? तो बी पार्ट भी हमारा कंप्लीट। अब सी पार्ट हम यहाँ पर कर लेते हैं, तो सी पार्ट क्या है हमारा वन अपॉन सेवन ऑफ किसका थ्री अपॉन टेन, तो ये लीजिए ऑफ मीन्स पता है मल्टीप्लाई होता है, तो one upon seven into three upon ten. अब बताइए रिड्यूस हो रहा है, नहीं रिड्यूस हो रहा है, तो थ्री इंटू वन कर लीजिए थ्री, सेवन इंटू टेन कर लीजिए सेवेंटी, ये इसका आंसर होगा। क्लियर है? तो सिंपल सी बात है, क्या करना है आपको मल्टीप्लाई ही तो करना है, क्योंकि ऑफ मीन्स आपको पता है मल्टीप्लाई, तो वन अपॉन फोर ऑफ जिसका भी निकालना है मल्टीप्लाई कर लीजिए, बस आंसर आ जाएगा आपका। क्लियर है? Question number two, question number two है हमारे पास multiply and reduce to lowest form if possible. ठीक है, यहाँ पर देखिए कुछ पार्ट्स आपको दिए हुए हैं, इनको क्या करना है अपने को मल्टीप्लाई करना है और आपको रिड्यूस करना है, अगर पॉसिबल है तो आपको रिड्यूस करना है लोवेस्ट फॉर्म के अंदर। ठीक है, अगर रिड्यूस हो रहा है तो, नहीं, नहीं, नहीं हो रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सेकंड के टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स यहाँ पर कितने हैं, सेवन थे, सात के साथ हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट पार्ट क्या है हमारे पास में टू अपॉन थ्री है और यहाँ पर मल्टीप्लाई है और two whole two upon three. ठीक है, तो इसे आपको क्या करना है मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन है, कैसे करेंगे तो देखिए यहाँ पर जो मिक्स फ्रैक्शन है इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट कर दीजिए और फिर सॉल्व कर लीजिए। तो देखिए two upon three into two whole two upon three को क्या कर सकते हैं, थ्री टू जा सिक्स। कैसे करते हैं मिक्स फ्रैक्शन पता है ना, जैसे कि for example two whole two upon three लिखा हुआ है तो थ्री टू जा सिक्स, पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं और फिर न्यूमरेटर को ऐड कर देते हैं। थ्री टू जा सिक्स, सिक्स प्लस टू कितना होता है एट होता है, एट अपॉन थ्री। ठीक है, ऐसे करते हैं अपन किसको, मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर में। तो ये देखिए एट अपॉन थ्री आ गया। अब आपको पता है न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि मल्टीप्लाई का साइन है तो आपको मल्टीप्लाई करना है इन दोनों वैल्यूज को। तो न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। एट टू जा कितना होता है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन लिख लीजिए। थ्री इंटू थ्री कितना होता है नाइन, तो नाइन लिख लीजिए। तो सिक्सटीन अपॉन नाइन इसका फर्स्ट वाले का आंसर होगा। चलिए अब सेकंड वाला करते हैं। तो सेकंड वाला क्या है हमारे पास में टू अपॉन सेवन है। <clears throat> इंटू यहाँ पर है हमारे पास में सेवन अपॉन नाइन। और देखिए रिड्यूस हो रहा है तो डायरेक्टली रिड्यूस करिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सेवन है, यहाँ पर सेवन है, तो यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, इसको रिड्यूस कर देते हैं, कट कर देते हैं। तो सेवन से सेवन, मैंने आपको बताया था न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को हम कट कर सकते हैं, तो सेवन से हमने क्या कर दिया सेवन। जब मल्टीप्लिकेशन हो, ये ध्यान रखना, रिलेशनशिप मल्टीप्लिकेशन की होनी चाहिए जब रिड्यूस होगा। तो सेवन से सेवन कट, क्या बचा ऊपर टू बचा, नीचे क्या बचा नाइन बचा, टू अपॉन नाइन इसका आंसर होगा। क्लियर है। चलिए थर्ड पार्ट करते हैं। थर्ड पार्ट क्या है हमारे पास में, three upon eight into six upon four, ठीक है। क्या यहाँ पर कुछ हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है? तो चलिए पहले या तो अपन क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो देखिए सिक्स इंटू थ्री कितना होता है, एटीन होता है, और एट इंटू फोर कितना होता है, थर्टी टू होता है, होता है। अब देखिए रिड्यूस हो रहा है या नहीं हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है रिड्यूस। क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर देखिए इवन नंबर है, यहाँ पर भी इवन नंबर है, और जब भी आपको अगर इवन नंबर्स दिख जाए न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में, तो वो कट हो सकता है, वो रिड्यूस हो सकता है। किस टेबल से रिड्यूस होगा? टू की टेबल से, ठीक है। जितने भी इवन नंबर्स हैं वो किससे रिड्यूस होते हैं, हमारे टू की टेबल से होते हैं। तो देखिए यहाँ पर एटीन भी टू की टेबल से होगा, कितना होता है टू नाइन जा एटीन, ठीक है, और थर्टी टू भी टू की टेबल से होगा, कितने टाइम्स, सिक्सटीन टाइम्स। टू वन जा टू, कैसे रिड्यूस करते हैं मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पर थर्टी टू था, तो थर्टी टू को टू की टेबल में बोलेंगे अपन, तो टू वन जा टू, ठीक है, तो थ्री था यहाँ पर तो, लेकिन हमने कितना लिया, टू वन जा टू ही लिया, तो थ्री में से टू लेस करेंगे कितना बचेगा वन, और ये ट्वेल्थ जो था इसको आप यहाँ रख देंगे। अब बोलो टू की टेबल, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो कितना आया हमारा सिक्सटीन आया, तो ये सिक्सटीन टाइम्स गया। अब नाइन और सिक्सटीन हो रहे रिड्यूस किसी टेबल से, नहीं होंगे, तो नाइन अपॉन सिक्सटीन इसका आंसर होगा। ऐसे आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और आप यहाँ पर डायरेक्टली भी रिड्यूस कर सकते थे, जैसे कि एग्जांपल यहाँ पर सिक्स और फोर दिख रहा है, तो यहाँ पर इसको वैसे भी रिड्यूस कर सकते हो। देखो मैं जैसे आपको करवाता हूँ, और जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर थ्री अपॉन एट है इंटू सिक्स अपॉन फोर है। देखो डायरेक्टली रिड्यूस करना सीखो, ठीक है। आप पहले क्या करो, मल्टीप्लाई मत करो, जैसे कि मैंने किया ना यहाँ पर एटीन और थर्टी टू यहाँ पर मल्टीप्लाई करके, नहीं, यहाँ पर क्या करो, सबसे पहले देखो न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में आपको वैल्यूज दिख रही है सिक्स और फोर, और आपको पता है सिक्स और फोर टू की टेबल में आते हैं, तो आप कट कर लीजिए, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, रिड्यूस हो गया, तो ये थ्री हो गया, ये टू हो गया। अब कुछ हो रहा है रिड्यूस, नहीं हो रहा है। अब क्या करो, अब मल्टीप्लाई कर लो। देखो थ्री इंटू थ्री करेंगे नाइन आएगा, एट इंटू टू करेंगे कितना आएगा, एट टू जा सिक्सटीन, तो नाइन अपॉन सिक्सटीन। देखिए यहाँ पर भी नाइन अपॉन सिक्सटीन, तो आपको मल्टीप्लीकेशन करने की जरूरत नहीं पड़ रही है। क्लियर है? चलिए तो थर्ड पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया। अब फोर्थ पार्ट की ओर चलते हैं। फोर्थ पार्ट क्या है हमारे पास में, nine upon five into three upon five. ये रिड्यूस करना बहुत आना चाहिए आपको, क्योंकि आगे जो क्लासेस है वहाँ पर आपको बहुत ज़रूरत पड़ेगी इसकी। अब देखिए nine upon five into three upon five, क्या रिड्यूस हो रहा है कहीं ना कहीं से? नहीं हो रहा है। तो क्या करो आप मल्टीप्लाई करो, नाइन इंटू थ्री कितना होता है, ट्वेंटी सेवन होता है, और फाइव इंटू फाइव कितना होता है, ट्वेंटी फाइव होता है। यही आपका आंसर होगा, ठीक है। फिफ्थ पार्ट करते हैं चलिए। तो फिफ्थ पार्ट क्या है हमारे पास में, वन अपॉन थ्री को मल्टीप्लाई करना है फिफ्टीन अपॉन एट से।
ठीक है, चलिए तो कर लेते हैं। देखिए कुछ रिड्यूस हो रहा है क्या, तो या तो आप कर सकते हो पहले 15 इंटू वन कर लीजिए, 3 इंटू एट कर लीजिए और लिख लीजिए और फिर रिड्यूस कर लीजिए, या फिर आप डायरेक्टली भी कर सकते हो। देखो आपको ऊपर दिख रहा है 15, नीचे दिख रहा है 3, और 15 और 3 ये रिड्यूस हो सकते हैं। किससे? 15 आपको 3 की टेबल में आता है, आता है 15 जो है वो मल्टीपल है 3 का, है ना, तो आप काट कर सकते हो। तो देखो 3 वन जा 3, 3 फाइव जा 15, ठीक है, तो 15 3 से रिड्यूस हो गया, तो कितना आया 5। अब और कोई रिड्यूस हो रहा है? नहीं हो रहा है, तो 5 को क्या करो, मल्टीप्लाई करो 1 से, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई होता है, तो 5 इंटू वन तो 5, एंड यहाँ पर देखिए नीचे 1 है, 1 इंटू एट करेंगे तो 8 आएगा, तो कितना आ गया हमारा 5 अपॉन एट आंसर आ गया। ठीक है, चलिए सिक्स पार्ट करते हैं। तो सिक्स पार्ट क्या है हमारे पास में, इलेवन अपॉन टू को मल्टीप्लाई करना है थ्री अपॉन टेन से। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर कुछ रिड्यूस होने वाली बात ही नहीं है, कुछ हो ही नहीं रहा है रिड्यूस, तो मल्टीप्लाई कर लो डायरेक्ट। तो इलेवन इंटू थ्री करेंगे तो thirty three and two into ten करेंगे तो ट्वेंटी आएगा। ठीक है, तो सिक्स वाला भी कंप्लीट। अब सेवन्थ वाला कर लेते हैं। तो सेवन्थ वाला है हमारे पास में फोर अपॉन फाइव को मल्टीप्लाई करना है ट्वेल्व अपॉन सेवन से। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर कुछ रिड्यूस होने वाली बात है, यहाँ पर भी नहीं है, कोई किसी से रिड्यूस नहीं हो रहा, तो फोर इंटू ट्वेल्व कर लीजिए, कितना होता है फोर्टी एट होता है। ट्वेल्व की टेबल बोल लीजिए, फोर टाइम्स ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, और फाइव इंटू सेवन कर लीजिए, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव होता है, तो यहाँ पर लिख लीजिए आप थर्टी फाइव, तो forty eight upon thirty five भी आंसर होगा। क्लियर है। अब ये रिड्यूस हो नहीं रहा है तो करेंगे नहीं हम इनको रिड्यूस। ठीक है, तो इस टाइप से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो सिंपली अपने को क्या करना है, इस क्वेश्चन के अंदर मल्टीप्लाई करना है, और अगर रिड्यूस हो रहा है तो रिड्यूस कर लीजिए, ठीक है, और वैसे आपको मल्टीप्लाई करना है। तो इस टाइप से इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। ठीक है, question number third, question number third है हमारे पास, मल्टीप्लाई करना है आपको, multiply the following fractions. Total number of parts यहाँ पर सेवन है। देखिए यहाँ पर टू अपॉन फाइव को इंटू करना है five whole one upon four से। सिमिलरली यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस आपको कुछ पार्ट्स दिए हुए हैं, इन क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, मल्टीप्लाई करना है सिंपली आपको। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर आपको कुछ fractions दिए हुए हैं, ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, ये मिक्स फ्रैक्शन है। तो किस टाइप से इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट पार्ट है हमारे पास में टू अपॉन फाइव को मल्टीप्लाई करना है five whole one upon four से। ठीक है, तो सबसे पहले तो मिक्स फ्रैक्शन को हम किस में कन्वर्ट करेंगे, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में। ठीक है, जिससे कि हमारी कैलकुलेशन इजी हो। तो टू अपॉन फाइव को मल्टीप्लाई कर लेते हैं five whole one upon four. अगर five whole one upon four ये मिक्स फ्रैक्शन है, इसको अगर हम इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करना चाहें तो कैसे करेंगे, तो मैंने आपको बताया था। सबसे पहले इन दोनों को तो क्या करते हैं हम मल्टीप्लाई, तो फाइव को इंटू कर लीजिए फोर से ट्वेंटी, एंड ट्वेंटी में प्लस वन करते हैं। ये जो न्यूमरेटर होता है इसको वन, जो भी न्यूमरेटर होता है उसको प्लस किया जाता है, तो twenty plus one twenty one, twenty one upon four, और डिनोमिनेटर जो है फोर वो आपको लिखना है, तो ट्वेंटी वन अपॉन फोर जो होगा ये इसका क्या होगा हमारा इम्प्रॉपर, तो ट्वेंटी वन अपॉन फोर। ठीक है, अब इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए टू इंटू ट्वेंटी वन अगर हम करना चाहें तो आप पहले तो क्या करो, रिड्यूस कर दो। देखो यहाँ पर क्या है, टू है, यहाँ पर फोर है, तो यहाँ पर पहले तो आप रिड्यूस कर दो, रिड्यूस प्रोसेस लगा दो, ठीक है। तो टू इंटू फोर, तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, आपको पता है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर रिड्यूस हो सकते हैं, तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, और क्यों कोई रिड्यूस हो रहा है, नहीं हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन इंटू अगर वन करें तो twenty one, and two into five अगर हम करें टू फाइव जा टेन, तो ट्वेंटी वन अपॉन टेन इसका आंसर आएगा। तो हम रिड्यूस भी कर रहे हैं साथ के साथ और मल्टीप्लाई भी कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट क्या है हमारे पास में, six whole two upon five into seven upon nine, ठीक है। यहाँ पर क्या करेंगे, अब देखिए सबसे पहले ये मिक्स फ्रैक्शन है तो इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करो। कैसे करते हैं इम्प्रॉपर में, इन दोनों को मल्टीप्लाई, फाइव सिक्स जा थर्टी, एंड जो न्यूमरेटर होता है इसको ऐड कर दो, यहाँ पर टू है तो thirty plus two thirty two, and denominator में फाइव है तो फाइव इन आएगा, इंटू यहाँ पर क्या है हमारा सेवन अपॉन नाइन, ठीक है। कुछ रिड्यूस हो रहा है क्या, अगर रिड्यूस हो रहा है तो ठीक है रिड्यूस करो, नहीं तो क्या करना है आपको मल्टीप्लाई, तो थर्टी टू इंटू सेवन कर लीजिए, क्या होगा thirty two into seven, seven two जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा twenty one, twenty one plus one twenty two, तो टू ट्वेंटी फोर तो हमारा इसका मल्टीप्लिकेशन, एंड फाइव इंटू अगर नाइन करें, आपको पता है न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई किया जाता है, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से, तो न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से हमने मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आया हमारा two twenty four. Five into nine अगर हम करें तो फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, ठीक है, तो कितना आ गया हमारा two twenty four divided by forty five. चलिए अब थर्ड पार्ट करते हैं हम, इसे तो हम करते हैं और थर्ड पार्ट करते हैं। थर्ड पार्ट है हमारे पास में थ्री अपॉन टू इंटू में है five whole one upon three, ये क्वेश्चन है अपने पास में। कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर देखिए three upon two into three five जा फिफ्टीन, ठीक है, फिफ्टीन प्लस वन कितना होता है सिक्सटीन, सिक्सटीन डिवाइडेड बाय ये यहाँ पर क्या है थ्री है, तो थ्री नोट कर लीजिए। अब देखिए न्यूमरेटर में भी थ्री है, डिनोमिनेटर में भी थ्री है, तो थ्री से थ्री तो हमारा रिड्यूस हो सकता है, तो रिड्यूस कर दिया। अब देखिए यहाँ पर सिक्सटीन है, यहाँ पर टू है, आपको पता है सिक्सटीन जो है वो टू का मल्टीपल है, ठीक है, तो टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, सब रिड्यूस होके क्या आ गया हमारा एट। देखिए ऊपर एट है, नीचे क्या है, सब रिड्यूस हो गया वन है, एट अपॉन वन लिख सकते हैं, एट अपॉन वन को हम ओनली एट लिख सकते हैं, क्योंकि आपको पता है डिनोमिनेटर में वन का कोई मतलब ही नहीं है, तो हम एट लिख सकते हैं। तो इसका जो मल्टीप्लिकेशन आएगा वो कितना आएगा, एट आएगा। क्लियर है, मतलब जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर जो आएगा वो एट आएगा। अब फोर्थ पार्ट देखिए, यहाँ पर फोर्थ पार्ट है हमारे पास में फाइव अपॉन सिक्स इंटू में two whole three upon seven. अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, देखिए जो मिक्स फ्रैक्शन है इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे, सेवन टू या फोर्टीन, फोर्टीन प्लस थ्री कितना होता है सेवनटीन, सेवनटीन अपॉन सेवन। अब देखिए यहाँ पर अगर रिड्यूस हो रहा है तो ठीक है, नहीं तो आपको सिंपली आपको क्या करना है मल्टीप्लाई, तो फाइव इंटू सेवनटीन, देखिए यहाँ पर रिड्यूस तो कुछ हो नहीं रहा है, तो फाइव इंटू सेवनटीन कर लीजिए, तो कितना होता है सत्रह पंजे पिचासी, Seventeen into five eighty five और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, तो eighty five upon forty two इसका आंसर आएगा। क्लियर है? चलिए अब फिफ्थ पार्ट देखते हैं। फिफ्थ पार्ट क्या है हमारे पास में, three whole two upon five को मल्टीप्लाई करना है फोर अपॉन सेवन से। तो देखिए यहाँ पर मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करिए, फाइव थ्री जा fifteen, fifteen plus two seventeen, seventeen upon five into यहाँ पर क्या है हमारे पास में फोर अपॉन सेवन। अब रिड्यूस करिए तो रिड्यूस हो रहा है तो ठीक है, नहीं तो क्या करना है मल्टीप्लाई, तो सेवनटीन इंटू फोर कर लीजिए, सिक्सटी एट आता है, सत्रह चौक अड़सठ, एंड फाइव इंटू सेवन कर लीजिए, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, तो सिक्सटी एट अपॉन थर्टी फाइव हम बोल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर सिक्स पार्ट करते हैं तो सिक्स पार्ट क्या है हमारे पास में two whole three upon five, जो रिड्यूस हो रहा है उसे रिड्यूस कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए मिक्स फ्रैक्शन है, इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करते हैं तो फाइव टू जा ten, ten plus three thirteen upon five into यहाँ पर क्या है हमारे पास में थ्री। अब ये जो थ्री है ये न्यूमरेटर में, तो न्यूमरेटर से न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई, और देखो यहाँ पर डिनोमिनेटर में क्या होगा, इसके डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है मतलब वन है तो हम वन लिख लेते हैं। थर्टीन इंटू थ्री अगर हम करें तो थर्टी नाइन आएगा, और फाइव इंटू वन करें तो फाइव आएगा, तो थर्टी नाइन अपॉन फाइव इसका आंसर, ठीक है। तो सिक्स पार्ट भी हमारा कंप्लीट। सेवन पार्ट करते हैं, सेवन पार्ट क्या है हमारा three whole four upon seven into में थ्री अपॉन फाइव, ठीक है। तो देखिए इसको सॉल्व कर लेते हैं, सेवन थ्री जा twenty one, twenty one plus four twenty five, ठीक है, twenty five upon seven into यहाँ पर क्या है हमारे पास में थ्री अपॉन फाइव है। अब देखिए इसे मल्टीप्लाई, अब देखिए यहाँ पर ऊपर ट्वेंटी फाइव है नीचे फाइव है, तो ये तो रिड्यूस हो सकता है। कैसे रिड्यूस होगा, फाइव के टेबल में फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा थर्टी फाइव, ट्वेंटी फाइव। और कोई रिड्यूस हो रहा है नहीं, फाइव इंटू थ्री कर लीजिए फिफ्टीन आएगा, और सेवन इंटू वन कर लीजिए सेवन आएगा, तो फिफ्टीन अपॉन सेवन इसका आंसर होगा। इस टाइप से इनके आंसर आपको कैलकुलेट करने हैं। तो सिंपली आपको मल्टीप्लाई करना है और जो रिड्यूस हो रहा है उसको रिड्यूस भी करना है, ठीक है। पॉइंट थ्री का question number fourth, question number fourth है हमारे पास which is greater. देखिए यहाँ पर फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट है, दोनों के दोनों पार्ट इस वीडियो के अंदर डिस्कस किए जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आपको बताना है, एक तो है नंबर आपके पास में two upon seven of three upon four and एक है हमारे पास में three upon five of five upon eight. इन दोनों को सबसे पहले तो आपको सॉल्व करना है और सॉल्व करने के बाद में जो वैल्यूज़ आती है उनको कंपेयर करवाना है कि कौन सी वैल्यू हमारी ग्रेटर है। क्लियर है? तो किस टाइप से क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा, तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट पार्ट को हम सॉल्व करने जा रहे हैं, तो two upon seven of three upon four और एक है हमारे पास में और three upon five of five upon eight, दोनों को साथ में सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पता है सबसे पहले तो ऑफ मीन्स क्या होता है, मल्टीप्लाई, तो two upon seven of three upon four.
ठीक है, और यहाँ पर क्या है हमारे पास में थ्री अपॉन फाइव है, of means multiply five upon eight. अब यहाँ पर देखिए two upon seven into three upon four, अगर ये सॉल्व हो रहा है तो आप सॉल्व कर लीजिए, अगर सॉल्व नहीं हो रहा है, रिड्यूस नहीं हो रहा है तो आप मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पर रिड्यूस हो रहा है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर फोर है, तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, रिड्यूस करना आता है तो अपन ने रिड्यूस कर दिया। अब देखो यहाँ पर वन आ गया, यहाँ पर थ्री है, वन इंटू थ्री कितना होगा, थ्री होगा, और सेवन इंटू टू कितना होता है, अब फोर नहीं है क्योंकि रिड्यूस होकर टू बन गया, तो सेवन इंटू टू कितना होता है, फोर्टीन होता है, तो थ्री अपॉन फोर्टीन। सिमिलरली यहाँ पर अपन कर लेते हैं, यहाँ पर देखिए थ्री, देखिए यहाँ पर फाइव है, यहाँ पर भी फाइव है, न्यूमरेटर में फाइव, डिनोमिनेटर में फाइव, ये तो रिड्यूस हो जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा हमारा थ्री अपॉन एट। अब देखो मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ, जब भी आपके न्यूमरेटर इक्वल है, जब आपको कंपैरिजन कराना है और अगर आपके न्यूमरेटर इक्वल है, ठीक है, तो डिनोमिनेटर जो छोटा होगा वो वैल्यू बड़ी होती है, ये बात ध्यान रखना। देखिए यहाँ पर थ्री अपॉन फोर्टीन है, थ्री अपॉन एट है, और रटवा नहीं रहा हूँ, देखो समझो, मैं आपसे अगर पूछूँ इनकी परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस के बारे में, मान के चलिए ये फोर्टीन है, फोर्टीन में से थ्री नंबर आना अच्छा है या एट में से थ्री नंबर आना अच्छा है? अगर मैं आपसे बोलूं कि अगर मैं आपको फोर्टीन में से थ्री नंबर दूं, थ्री मार्क्स दूं, या फोर्टीन में से, है ना, या तो फोर्टीन में से थ्री मार्क्स दूं या आपको दूं मैं एट में से थ्री मार्क्स, मुझे बताइए कौन सी परफॉर्मेंस अच्छी है? तो आप कहोगे इसकी परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि एट में से थ्री मार्क्स अच्छे हैं, फोर्टीन में से थ्री मार्क्स कहाँ से अच्छे हुए बताओ? फोर्टीन में से थ्री मार्क्स आ रहे हैं, मतलब ये तो बहुत ही कम मार्क्स आ रहे हैं, एट में से थ्री तो फिर भी अच्छे हैं, समझ रहे हो? तो कहने का मतलब है कि अगर न्यूमरेटर आपके इक्विवेलेंट है तो कंपैरिजन कराना बहुत आसान है। कैसे कराओगे? डिनोमिनेटर क्या होगा, छोटा होगा। अगर न्यूमरेटर इक्वल है तो वहां पर आपको क्या चेक करना है, डिनोमिनेटर जो छोटा होगा वो वैल्यू सबसे बड़ी होती है। देखो यहाँ पर थ्री अपॉन फोर्टीन है और थ्री अपॉन एट है, तो यहाँ पर डिनोमिनेटर एट छोटा है फोर्टीन से, तो थ्री अपॉन एट क्या होगा हमारा, बड़ा होगा। तो हम लिख लेते हैं यहाँ पर थ्री अपॉन फोर्टीन और यहाँ लिख लेते हैं हम थ्री अपॉन एट, ठीक है। अब मुझे बताइए कौन सी वैल्यू बड़ी है, थ्री अपॉन एट। तो जो वैल्यू बड़ी होती है उसके सामने क्या करते हैं अपन, फेस को ओपन कर देते हैं। तो यहाँ पर हम थ्री अपॉन एट की तरफ फेस को ओपन कर देंगे, तो ये आपका साइन लगेगा। अब देखिए यहाँ पर कौन सी वैल्यू बड़ी है भैया, ये वाली वैल्यू, कौन सी, राइट हैंड साइड वाली। तो हम यहाँ पर भी क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिख सकते हैं हम, क्या लिख सकते हैं और में two upon seven of three upon four, और लगा के यहाँ पर और लगा हुआ है, हम लिख सकते हैं ये वाला साइन और three upon five of five upon eight, ठीक है, ये आंसर होगा आपका। कौन सा वाला बड़ा है, which is greater, आप कहोगे three upon five of five upon eight. देखिए यहाँ पर मैंने लगा दिया सर, क्लियर है। चलिए अब सेकंड पार्ट करते हैं। तो सेकंड पार्ट क्या है हमारे पास में, one upon two of six upon seven और क्या है हमारे पास में two upon three of three upon seven. देखिए इसे भी सॉल्व कर लेते हैं। ऑफ मीन्स क्या होता है, मल्टीप्लाई, तो one upon two of six upon seven, यहाँ पर और two upon three again multiply, of मतलब मल्टीप्लाई एंड थ्री अपॉन सेवन। जो रिड्यूस हो रहा है उसे रिड्यूस करिए। देखिए यहाँ पर टू वन जा टू और टू थ्री जा सिक्स, ये तो रिड्यूस हो गया। और कुछ रिड्यूस हो रहा है नहीं। यहाँ पर देखिए यहाँ पर थ्री से थ्री रिड्यूस, और कुछ हो रहा है नहीं। तो यहाँ पर देखिए थ्री है इंटू वन है, थ्री इंटू वन क्या होगा, थ्री होगा। यहाँ पर सेवन है, यहाँ पर वन है, सेवन इंटू वन क्या होगा, सेवन होगा। सिमिलरली यहाँ पर और है, यहाँ पर देखिए थ्री से थ्री रिड्यूस हो चुका है, यहाँ पर टू और सेवन है, तो टू अपॉन सेवन है। अब कंपैरिजन करवाते हैं कौन सी वैल्यू बड़ी है। तो अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ, हमारा डिनोमिनेटर में इक्विवेलेंट वैल्यू आ रही है। यहाँ तो कंपैरिजन करना बहुत आसान है। अब मुझे बताइए सेवन में से थ्री मार्क्स आना अच्छा है या सेवन में से टू मार्क्स आना अच्छा है, मुझे बताइए। तो आप कहोगे सेवन में से थ्री मार्क्स आना अच्छा है। सर ज़्यादा मार्क्स वाले अच्छे हैं ना, सेवन में से थ्री, सेवन में से टू। देखिए यहाँ पर डिनोमिनेटर इक्वल है तो अपन कंपैरिजन इजी करवा रहे हैं। कैसे, सेवन में से थ्री मार्क्स अच्छा है या सेवन में से टू मार्क्स अच्छा है, कौन सी परफॉर्मेंस अच्छी है? तो आप कहोगे सेवन में से थ्री मार्क्स अच्छे हैं। इसका मतलब है कि थ्री अपॉन सेवन क्या है हमारा, ग्रेटर है। तो थ्री अपॉन सेवन की तरफ आप फेस ओपन कर लो और टू अपॉन सेवन आप यहाँ लिख लो। क्लियर है? तो कौन सा वाला है अपना, ये फर्स्ट वाला बड़ा है, तो फर्स्ट वाला केस बड़ा है, तो हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, वन और लगा रहा हूं मैं, ठीक है। हम क्या लिख सकते हैं, one upon two of six upon seven is greater than three upon five of five upon eight. इस टाइप से अपन इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है? तो कितना इजी क्वेश्चन था, सिंपल है, आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। देखिए पहले तो ऑफ को सॉल्व करो, ऑफ मींस मल्टीप्लाई एंड फिर मल्टीप्लाई आप अप्लाइड करो और उसके बाद में कंपेयर करो, दो वैल्यूज निकलेगी। देखिए यहाँ पर थ्री अपॉन फोर्टीन है, थ्री अपॉन एट, अब इनको कंपेरिजन करो। और ये बात हमेशा ध्यान रखना, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर था फर्स्ट वाले पार्ट में, फर्स्ट वाले पार्ट में क्या था, हमारे न्यूमरेटर इक्वल थे, डिनोमिनेटर अनइक्वल थे लेकिन न्यूमरेटर इक्वल थे। तो जब भी अगर हमारे न्यूमरेटर इक्विवेलेंट है तो वहां पर हम कंपैरिजन कैसे करेंगे, वहां पर हम देखेंगे डिनोमिनेटर जो छोटा होगा वो क्या होगी, वो वैल्यू हमारी बड़ी होगी। यहाँ पर देखिए सेकंड वाले पार्ट में हमारे डिनोमिनेटर इक्विवेलेंट है तो हम यहाँ पर क्या देखेंगे, जो न्यूमरेटर बड़ा होगा वो वैल्यू बड़ी होती है। डिनोमिनेटर वाले केस में क्या होता है, डिनोमिनेटर अगर आपके इक्वल है तो वहां पर हम अपन कंपैरिजन कैसे कराएंगे, जो न्यूमरेटर हमारा बड़ा होगा वो वैल्यू बड़ी होगी। और मैं आपको रटवा नहीं रहा हूं, आपको मैंने है ना प्रैक्टिकली भी समझा दिया कि सेवन में से थ्री मार्क्स अच्छे हैं या सेवन में से टू मार्क्स अच्छे हैं, आप कहोगे सेवन में से थ्री मार्क्स अच्छे हैं, तो ये बढ़िया। सिमिलरली यहाँ पर भी मैंने आपको समझाया प्रैक्टिकली, फोर्टीन में से थ्री मार्क्स अच्छे हैं या एट में से थ्री मार्क्स अच्छे हैं, तो आप कहोगे एट में से थ्री मार्क्स अच्छे हैं सर, तो ये वाली परफॉर्मेंस अच्छी है। क्लियर है? Question number fifth, question number fifth है हमारे पास, Saili plants four saplings in a row in her garden. The distance between two adjacent saplings is three upon four meter. Find the distance between the first and the last sapling. ठीक है, तो आपको क्या करना है, साइली ने प्लांट किए फोर सैपलिंग्स। सैपलिंग्स मीन्स पता है आपको क्या होता है, पौधा, है ना। तो देखिए यहाँ पर फोर सैपलिंग्स, चार पौधे लगाए उसने, और चार पौधे कैसे लगाए उसके गार्डन में उसने, उनके बीच में जो डिस्टेंस है, the distance between two adjacent saplings is three upon four metre, ठीक है। तो उनके बीच में जो डिस्टेंस है, हर एक पौधे के बीच में जो डिस्टेंस है वो थ्री अपॉन फोर मीटर है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपके एग्जाम्पल के तौर पे समझाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर एक पौधा लगाया गया, ठीक है, फिर मान के चलिए एक पौधा यहाँ पर लगाया गया, फिर यहाँ पर लगाया गया। Total number of four saplings है, मतलब चार पौधे लगाए गए हैं, तो ये चार पौधे मैंने लगा दिए। अब इनके बीच में जो डिस्टेंस की बात हो रही है वो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि इनके बीच में थ्री अपॉन फोर मीटर का डिस्टेंस है, ठीक है। यहाँ पर भी थ्री अपॉन फोर और यहाँ पर भी, हर दो पौधे, दो एडजेसेंट, टू एडजेसेंट सैपलिंग्स के बीच में थ्री अपॉन फोर का गैप है। बात समझ में आ रही है, ठीक है। और आपसे पूछा गया है find the distance between the first and the last sapling. आपको डिस्टेंस निकालना है जो ये फर्स्ट सैपलिंग, जो फर्स्ट पौधा लगा हुआ है और जो लास्ट पौधा लगा हुआ है, इनके बीच में डिस्टेंस कितना है, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस आपको निकालना है, ये वाला डिस्टेंस, ये टोटल डिस्टेंस आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो आप कैसे करोगे, तो आप सिंपल सी बात है कि थ्री अपॉन फोर है, थ्री अपॉन फोर है, थ्री अपॉन फोर है, टोटल सैपलिंग्स के बीच, मतलब इनके बीच में कितना गैप हो गया, फर्स्ट सैपलिंग्स और, अ, लास्ट सैपलिंग्स के बीच में three upon four, three upon four, three upon four. चाहे आप three upon four plus three upon four plus three upon four करो, मतलब थ्री अपॉन फोर को थ्री टाइम्स ऐड करो, क्योंकि कितने हैं, वन टू थ्री है, ठीक है। या आप थ्री अपॉन फोर को मल्टीप्लाई कर लो थ्री से, वो भी ठीक है। क्लियर है, बात एक ही होती है, three upon four plus three upon four plus three upon four करो, या तो थ्री टाइम्स ऐड कर लो या थ्री अपॉन फोर को मल्टीप्लाई कर लो थ्री से, तो आंसर आपका सेम ही आना है, ठीक है। तो अपन ये स्ट्रेटेजी लगा के इसका आंसर फाइंड करेंगे। तो मैंने आपको समझा दिया, ठीक है, प्रैक्टिकली। अब करते हैं हम थ्योरेटिकली, कैसे करेंगे, तो देखिए यहां पर हम लिखेंगे the distance, आपको दिया हुआ है distance between two adjacent saplings, two adjacent saplings is equal to कितना दिया हुआ है आपको, थ्री अपॉन फोर मीटर। इतनी बात क्लियर है, ठीक है। अब साइली जो है, साइली प्लांटेड फोर सैपलिंग्स, कितने सैप, कितने पौधे लगा रही हो, फोर, तो Saili planted four saplings in a row, row wise ही लगा रही है, ठीक है। तो अगर हम डायग्राम से समझे इसको तो कैसे होगा, देखो एक पौधा यहाँ पर है, फिर एक सैपलिंग यहाँ पर है, एक सैपलिंग यहाँ पर है, एक सैपलिंग यहाँ पर है, ठीक है। इस टाइप से रो वाइज ये लगाना चाह रही है। बात समझ में आ रही है। तो इनके बीच में जो गैप है वो three upon four, three upon four, three upon four का है, ठीक है। Then हम लिख सकते हैं the number of gap, the number of gap कितना है, गैप इन सैपलिंग्स। अब देखो यहां पर जो गैप है कितना है, देखो वन टू थ्री, कितने गैप्स हैं, total number of gaps three है। तो हम लिख सकते हैं saplings is equal to number of gap in saplings is equal to three. Therefore, therefore the distance The distance between the first and last sapling is equals to 3 multiplied by 3 upon 4। हर एक के बीच में थ्री अपॉन फोर का गैप है और टोटल गैप कितना है, नंबर ऑफ गैप्स कितने हैं सैपलिंग्स में, 3 है, तो थ्री इंटू थ्री अपॉन फोर, जैसा कि मैंने पहले समझाया था। थ्री इंटू थ्री कितना होगा, नाइन, नाइन अपॉन फोर मीटर आ गया, ठीक है, नाइन अपॉन फोर आ गया। तो इसका मतलब है कि नाइन अपॉन फोर मीटर का गैप है फर्स्ट एंड लास्ट में। अब नाइन अपॉन फोर को भी आप कन्वर्ट कर सकते हो, हो सकता है आपके नाइन अपॉन फोर नहीं हो, आपके मिक्स फ्रैक्शन में हो, ये इंप्रॉपर में आ चुका है। तो इंप्रॉपर को मिक्स फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो देखिए 9 तो डिविडेंड बनेगा, 4 डिवीजर बनेगा, 4 टू जा एट, ठीक है, 9 में से 8 लेस करेंगे 1, 1 को तो आप क्या करते हो न्यूमरेटर बनाओगे और जो डिवीजर है इसको आप डिनोमिनेटर बनाओगे, तो two whole one upon four भी हम लिख सकते हैं नाइन अपॉन फोर को, ठीक है, मिक्स फ्रैक्शन में अपन ने लिख दिया। तो लैंग्वेज, अ, जो स्ट-, अ, स्टेटमेंट लिखनी है वो कैसे लिख सकते हैं हम, दस the distance between the distance between the पूरा लिखा करो, है ना, जिससे कि आपको फुल मार्क्स मिले, कहीं पे भी रिड्यूस ना हो marks. First and the last statement तो आप जरूर लिखा, लिखा करो, last saplings is two whole one upon four metre, ये स्टेटमेंट के तौर पर आपने इसका आंसर लिख दिया। क्लियर है। Question number six, question number six है हमारे पास, Lipika reads a book for one whole three upon four hours every day. She reads the entire book in 6 days. How many hours in all were required by her to read the book? ठीक है, लिपिका जो है वो बुक को रीड करती है every day one whole three upon four hours read करती है, ठीक है, और उसने पूरी बुक को, एंटायर बुक को 6 डेज में कंप्लीट कर दिया। Every day one whole three upon four hour वो रीड करती है किसी बुक को, और 6 डेज के अंदर किसी बुक को उसने उसी बुक को कंप्लीट कर दिया है। तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है how many hours in all were required by her to read the book. तो टोटल नंबर ऑफ हार्स कितने लगाए हैं रीड करने में लिपिका ने, ये आपको बताना है। तो आप देखिए सिंपल सी बात है कि अगर one whole three upon four hour ये एवरी डे रीड कर रही है, ठीक है, क्लियर है, one whole three upon four hour every day read कर रही है, और कहा गया है कि 6 डेज के अंदर उसने उस बुक को रीड कर लिया है, पूरा कंप्लीट कर लिया है। तो सिंपल सी बात है, इसको 6 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, ऐसे ही करेंगे ना, क्योंकि every day one whole three upon four, देखो फर्स्ट डे आया वन होल थ्री अपॉन फोर, ठीक है, फिर सेकंड डे आया, इसमें भी उसने one whole three upon four hours ठीक है, फिर थर्ड डे आया, इसमें भी one whole three upon four hours, क्योंकि एवरी डे वो one whole one whole three upon four hours read कर रही है वो। फिर फोर्थ डे आया, उसमें भी one whole three upon four, fifth day आया, फिर one whole three upon four hours, and six day आया one whole three upon four, और यहाँ पर तो उसकी बुक की कंप्लीट हो गई, ऐसा क्वेश्चन आपको कह रहा है। तो देखिए one whole three upon four, one whole three upon four, one whole three upon four, ये इतनी सारी one whole three upon four हो गए। मतलब अगर हम इनमें ऐड कर दे सबको तो क्या आंसर आएगा या नहीं आएगा? टोटल नंबर ऑफ आवर्स आ जाएंगे कि बुक को रीड करने के अंदर टोटल नंबर ऑफ आवर्स कितने लगे, ठीक है। और सिंपल सी बात है, हम प्लस क्यों करें, हम प्लस क्यों करें, प्लस करने की जरूरत ही नहीं है। कितने हैं one whole three upon four, one two three four five six, तो one whole three upon four को मल्टीप्लाई कर दो सिक्स से, तो आंसर आ जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो वन डे का अगर one whole three upon four है तो सिक्स डेज का कितना निकलेगा, तो one whole three upon four को इंटू कर दो सिक्स से, तो सिक्स डेज का टोटल नंबर ऑफ आवर्स निकल जाएगा। क्लियर है, ठीक है। तो ये स्ट्रेटेजी रहेगी अपने को क्वेश्चंस को सॉल्व करने की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कैसे करेंगे, तो टाइम टेकन बाय लिपिका लिख लेते हैं हम, time taken by Lipika to read a book, to read a book is equals to कितना है भाई, one whole three upon four hour, ठीक है। Then हम लिख सकते हैं she reads entire book, reads लिख लेना, एंटायर बुक कितने दिन में भैया, सिक्स डेज के अंदर, तो बुक इन सिक्स डेज, पूरी बुक को सिक्स डेज के अंदर वो कंप्लीट कर देती है। Then now hours taken by, hours taken by her to read the, her to read the entire book is equals to कितना हो जाएगा, one whole three upon four को मल्टीप्लाई कर देंगे हम सिक्स से, जैसा कि हमने बताया था। अब देखिए one whole three upon four mix fraction में है, पहले इसे इम्प्रॉपर में कर लिए तो फोर वन जा फोर, फाइव सिक्स सेवन, ठीक है। आपको पता है ना कैसे करते हैं, फोर को इंटू करेंगे वन से एंड जो वैल्यू आएगी उसमें प्लस थ्री कर देंगे, न्यूमरेटर को ऐड कर देते हैं, तो फोर वन जा फोर और प्लस थ्री करेंगे seven, seven upon four, seven upon four को मल्टीप्लाई करना है किससे, सिक्स से। तो सॉल्व कर लीजिए इसे, तो सेवन सिक्स जा कितना होता है भैया बताइए, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू और नीचे क्या है हमारे पास में फोर है। इसे भी रिड्यूस कर लीजिए क्योंकि देखिए यहाँ पर भी इवन नंबर, यहाँ पर भी इवन नंबर, तो ये किससे कटेगा हमारा टू से रिड्यूस हो सकता है, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, तो ट्वेंटी वन अपॉन टू। अब ट्वेंटी वन अपॉन टू क्या है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, इसे मिक्स फ्रैक्शन में हम कर सकते हैं। कैसे करते हैं, तो ट्वेंटी वन को क्या बनाएंगे, डिविडेंड, डिविजर टू को बनाएंगे और टू टेन जा ट्वेंटी, ठीक है। तो ट्वेंटी वन में से अगर ट्वेंटी लेस करेंगे कितना आएगा वन, इस वन को तो हम न्यूमरेटर बना देंगे और टू को हम क्या कर देंगे, डिनोमिनेटर बना देंगे, ऐसे ही होता है। तो ten whole one upon two hours इसका आंसर होगा। तो स्टेटमेंट के तौर पर लिख लेते हैं हम, दस Ten hours, ten hours, ten whole one upon two hours, sorry, ten whole one upon two hours were required by her to read the book. ये स्टेटमेंट के तौर पर आप लिख सकते हो। तो इस टाइप से इस क्वेश्चन को आपको करना है। क्लियर है? तो कितना इजी क्वेश्चन था, सिंपल सी बात है। Every day one whole three upon four hours वो रीड कर रही है और सिक्स डेज के अंदर उसने बुक को कंप्लीट कर दिया, तो सिक्स से आपको मल्टीप्लाई करना है। सिंपल सी बात है। टोटल नंबर ऑफ आवर्स निकल के आ जाएंगे कि उसने पूरी बुक को रीड करने में नंबर ऑफ आवर्स कितने लगाए वो आपके निकल के आ जाएंगे। तो ten whole one upon two hours उसने बुक को रीड करने के अंदर लगाए। क्लियर? Question number seventh. Question number seventh है हमारे पास, a car run sixteen kilometre using one litre of petrol, how much distance will it cover using two whole three upon four litres of petrol. ठीक है, एक कार जो है वो रन करती है सिक्सटीन किलोमीटर, उसका मतलब वन लीटर पेट्रोल के अंदर वो सिक्सटीन किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर लेती है वो कार। ठीक है, एक लीटर पेट्रोल के अंदर, वन लीटर पेट्रोल के अंदर उसका जो डिस्टेंस कवर करती है वो कार, वो सिक्सटीन किलोमीटर कर लेती है। ठीक है, how much distance will it cover using two whole three upon four. अगर two whole three upon four litre हो उस कार के अंदर तो कितना डिस्टेंस कवर करेगी। एक लीटर के अंदर वो सिक्सटीन किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर लेती है, तो two whole three upon four litre petrol के अंदर वो कितना डिस्टेंस कवर करेगी। तो सिंपल सी बात है कि एक लीटर पेट्रोल के अंदर सिक्सटीन किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती है। ठीक है, अगर मैं आपकी बात करूँ, देखो एक लीटर पेट्रोल के अंदर वो मान के चलिए कि टेन किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती है। अगर मैं आपसे पूछूं कि टू किलोमीटर पेट्रोल के अंदर, टू लीटर पेट्रोल के अंदर, वन लीटर पेट्रोल के अंदर वो टेन किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती है, तो टू लीटर पेट्रोल के अंदर कितने डिस्टेंस का कवर करेगी, कितने किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेगी। तो आप क्या करोगे, वन लीटर के अंदर टेन किलोमीटर, तो टू लीटर के अंदर ट्वेंटी किलोमीटर करेगी। क्यों? क्योंकि आप क्या कर दोगे, टू को मल्टीप्लाई कर दोगे टेन से, तो ट्वेंटी। सिमिलरली ऐसे अगर मैं पूछूं थ्री लीटर पेट्रोल के अंदर कितना डिस्टेंस कवर करेगी, तो आप कहोगे थ्री इंटू टेन कर दोगे तो थर्टी। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर भी ऐसा ही करना है कि वन लीटर पेट्रोल के अंदर अगर सिक्सटीन किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर रही है वो कार, तो two whole three upon four litre के अंदर कितना करेगी, तो two whole three upon four से हमारे को मल्टीप्लाई करना है सिक्सटीन को, तो आपका क्या आ जाएगा, डिस्टेंस आ जाएगा। क्लियर है बात? ठीक है, तो ये आपने समझ ली कि क्या स्ट्रेटेजी रहेगी। इसके बाद में हम चलिए फेयर आउट करते हैं इस क्वेश्चन को। तो कैसे करेंगे, तो इन लैंग्वेज के फॉर्म में लिखते हैं, in one litre of petrol, in one litre of petrol car covers the distance, Car covers the distance is equals to 16 kilometre. ठीक है, एक लीटर पेट्रोल के अंदर कितना कार डिस्टेंस कवर करती है, 16 किलोमीटर। देन हमको क्या निकालना है, in two whole three upon four litre, in two whole three uh, two whole three upon four litre of petrol, litre of petrol car covers the distance is equals to two whole three upon four को मल्टीप्लाई करना है 16 से, तो हमारा निकल के आ जाएगा। तो देखिए सबसे पहले two whole three upon four mix में इम्प्रॉपर में कन्वर्ट कर लेते, कैसे करते हैं, फोर इंटू टू करेंगे एट, फोर टू जा एट, एट प्लस थ्री करेंगे कितना आएगा इलेवन, इलेवन अपॉन फोर लिख सकते हैं। इंटू में यहाँ पर क्या है 16 है, 16 लिख लीजिए। अब देखिए अगर रिड्यूस हो रहा है तो रिड्यूस कर लीजिए। देखिए 16 ऊपर है, 4 डिनोमिनेटर में है, 16 न्यूमरेटर में है, रिड्यूस भी हो सकता है क्योंकि आपको पता है 16 जो है वो 4 का मल्टीपल है, तो 4 की टेबल में आता है 16, तो 4 वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, ये देखिए रिड्यूस हो गया। अब देखिए यहाँ पर तो नीचे 1 आ गया और 11 इंटू फोर कर लीजिए कितना आएगा 44, और नीचे हमारा 1 है तो कोई मतलब नहीं है, तो 44 किलोमीटर समथिंग अपना आया है। क्लियर है? तो हम स्टेटमेंट के तौर पर क्या लिख सकते हैं, दस the car will cover, the car will cover 44 kilometre distance. ठीक है, तो इस टाइप से इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। कितना इजी क्वेश्चन था, सिंपल सा क्वेश्चन है। 1 लीटर पेट्रोल के अंदर 16 किलोमीटर का डिस्टेंस अगर कवर कर रही है वो कार, तो two whole three upon four litre के अंदर कितना करेगी, तो सिंपल सा है, two whole three upon four को मल्टीप्लाई करना है 16 से, तो आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। क्लियर है? थ्री का question number 8, question number 8 है हमारे पास। 8 का ए पार्ट देखिए, यहाँ पर फर्स्ट है provide the number in the box such that two upon three into box is equal to ten upon thirty. यहाँ पर इस क्वेश्चन के अंदर आपको क्या करना है कि ये जो बॉक्स है यहाँ पर आपको वैल्यूज़ लिखनी कि क्या वैल्यूज़ होगी इस बॉक्स के अंदर। यहाँ पर बॉक्सेस आपको दिए हुए हैं, इन बॉक्सेस के अंदर कौन सी वैल्यूज़ आपकी होगी, क्या वैल्यूज़ आएगी, यहाँ पर क्या आएगा, फ्रैक्शन, कौन सा फ्रैक्शन आपका यहाँ पर आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो फर्स्ट पार्ट है, यहाँ पर फर्स्ट पार्ट मैं आपके सॉल्व कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर हमें लिखा हुआ है टू अपॉन थ्री मल्टीप्लाइड में, और यहाँ पर बॉक्स दिया हुआ है। ठीक है, यहाँ पर बॉक्स की जगह मैं बस ऐसा फ्रैक्शन पार्ट बना रहा हूँ कि यहाँ पर कुछ ना कुछ वैल्यूज़ होगी, इज इक्वल्स टू यहाँ पर लिखा हुआ है हमारा टेन अपॉन थर्टी। ठीक है, सिंपल सी बात है, यहाँ पर भी क्या होगा, इस बॉक्स के अंदर भी ये, ये भी बॉक्स भी क्या है, फ्रैक्शन ही है, यहाँ पर भी फ्रैक्शन पार्ट ही होगा क्योंकि यहाँ पर आपको फ्रैक्शन दिया हुआ है और आर एच एस में भी आपको फ्रैक्शन दिया हुआ है। देखिए एल एच एस में भी आपको फ्रैक्शन दिया हुआ है, आर एच एस में भी फ्रैक्शन दिया हुआ है, तो यहाँ पर भी तो आपका क्या होगा, फ्रैक्शन ही होगा ना, और फ्रैक्शन से फ्रैक्शन मल्टीप्लाई होता है। ठीक है, फ्रैक्शन से जब वैल्यूज आएगी अपनी, ये देखिए फाइनल आंसर जो आ रहा है टेन अपॉन थर्टी, ये फ्रैक्शन में आ रहा है, तो यहाँ पर भी फ्रैक्शन होने की बात है। ठीक है, तो क्या करना होगा यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है कि ये यहाँ पर 10 लिखा हुआ है, है ना, आंसर ही है ना ये, ये देखिए टेन है और यहाँ पर टू अपॉन थ्री है। टू अपॉन थ्री के पास में यहाँ पर ये बॉक्स है, यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यूज होगी, मतलब न्यूमरेटर में कौन सी वैल्यू होगी, डिनोमिनेटर में कौन सी वैल्यू होगी जिससे कि हमारा टेन अपॉन थर्टी बनेगा। अब आप दिमाग लगाइए, देखिए टू फिर इंटू है बीच में, टू इंटू डैश मतलब टू इंटू और यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यूज होगी जिससे कि टेन बन रहा है। तो आप कहोगे टू को सर फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन बनेगा, बिल्कुल सही है। तो टू इंटू में फाइव करोगे तो हमारा क्या बनेगा, टेन बनेगा। तो यहाँ पर तो आ गया हमारा न्यूमरेटर में फाइव। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर डिनोमिनेटर में क्या आएगा, जब भी तो ये पूरा बॉक्स बनेगा। अब देखिए यहाँ पर डिनोमिनेटर में क्या आएगा, तो थ्री। अब यहाँ पर क्या है, थर्टी है, तो थ्री को किससे मल्टीप्लाई करूँ जिससे कि हमारा थर्टी बने, तो आप कहोगे सर टेन से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आ गया हमारा टेन। तो फाइव अपॉन टेन इस बॉक्स के अंदर क्या होगी, कौन सी वैल्यू होगी, इस बॉक्स के अंदर होगी फाइव अपॉन टेन। क्या होगा, फाइव अपॉन टेन। क्लियर है बात। अब देखिए ये बॉक्स के अंदर फाइव अपॉन टेन है। अब आपको कहा गया है कि जो simplest form of the number obtained in box, जो बॉक्स में नंबर आया है उसका सिंपलेस्ट फॉर्म भी लिखना है। अब सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होता है, सिंपलेस्ट फॉर्म होता है, देखिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ simplest form of five upon ten. ठीक है, बॉक्स के अंदर क्या आया, फाइव अपॉन टेन ही आया। तो simplest form of five upon ten is क्या होगा, तो सिंपलेस्ट फॉर्म मतलब होता है कि जैसे कि उसको सिंपल करना, आपको रिड्यूस करना। देखिए फाइव अपॉन टेन है, अब इसको रिड्यूस करके आप मैक्सिमम रिड्यूस करिए कि जहां तक रिड्यूस हो सके वहां तक इसे रिड्यूस कर दीजिए, वही इसका क्या होता है, सिंपलेस्ट फॉर्म होता है। तो देखिए इसे रिड्यूस करिए तो आप कह सकते हो फाइव वन जा फाइव सर और फाइव टू जा टेन, कर सकते हैं ना। ठीक है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर रिड्यूस हो सकता है, एक ही टेबल से हो रहा है, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, वन अपॉन टू, और रिड्यूस होगा क्या, नहीं होगा, तो वन अपॉन टू इसका सिंपलेस्ट फॉर्म होगा। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर वन अपॉन टू। क्लियर है, तो सिंपलेस्ट फॉर्म भी हमने निकाल दिया। चलिए फर्स्ट पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया। अब सेकंड पार्ट की ओर चलते हैं। सेकंड पार्ट में क्या है भैया, तो यहाँ पर जो सिंपलेस्ट फॉर्म आएगा वो क्या आएगा हमारा वन अपॉन टू, यहाँ पर लिख लीजिए वन अपॉन टू। ठीक है, तो चलिए अब सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट क्या है हमारा, थ्री अपॉन फाइव मल्टीप्लाई है और यहाँ पर क्या है, बॉक्स है। यहाँ बॉक्स में यहाँ ऐसे मैं fractions बना देता हूँ, ठीक है, बार खींच देता हूँ, यहाँ पर न्यूमरेटर यहाँ पर डिनोमिनेटर आएगा, इज इक्वल्स टू यहाँ पर क्या है हमारे पास में twenty four upon seventy five. ठीक है, अब यहाँ से देखिए ट्वेंटी फोर लाने के लिए क्या करना होगा, थ्री को किससे मल्टीप्लाई करूं, मतलब थ्री इंटू में ये, यहाँ पर क्या वैल्यू आएगी जिससे कि हमारा ट्वेंटी फोर आए। ठीक है, तो थ्री इंटू में एट करूंगा, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, आपको पता है थ्री एट जा ट्वेंटी फोर होता है। ठीक है, तो करना क्या होता है, सिंपल सी बात है, देखो ऐसे दिमाग मत लगाओ, आप क्या करो इस ट्वेंटी फोर को डिवाइड कर दो थ्री से, सिंपल सी बात है, 24 को जब डिवाइड करोगे 3 से तो ये वाली वैल्यू आ जाएगी। ऐसे ही देखिए अब 5 है, यहाँ पर ऐसी कौन सी वैल्यू आएगी जो 75 है, तो आप क्या करो ये 75 जो है इसको डिवाइड कर दो इस 5 से, सिंपल सी बात है। तो करके देखो, ये करते हैं ना अपन ऐसे डिवाइड, तो करिए देखिए फाइव वन जा फाइव, ठीक है, सेवन में से फाइव लेस करेंगे टू और इस फाइव को हम नोट कर लेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, कितने टाइम्स जा रहा है फिफ्टीन टाइम्स, तो यहाँ पर क्या आएगा हमारा फिफ्टीन आएगा। क्लियर है। अब फाइव इंटू अगर फिफ्टीन करोगे तो सेवेंटी फाइव ही आता है, ठीक है। तो आपको करना क्या है यहाँ पर, यहाँ पर आपको सिंपल इसको डिवाइड करना है। देखो इसको यहाँ पर टेन को डिवाइड कर दो टू से, फाइव आ जाएगा। यहाँ पर थर्टी था, यहाँ पर कुछ भी नहीं था और यहाँ पर थ्री था, तो इस थर्टी को डिवाइड कर दो इस थ्री से, तो आपका टेन निकल के आ जाएगा, ठीक है। सिंपल सी ऐसी बात है। यहाँ पर देखो एट अपॉन फिफ्टीन निकालने के लिए क्या करेंगे, ये बॉक्स निकालने के लिए यहाँ पर कुछ भी नहीं था, तो आप क्या करो इस ट्वेंटी फोर को डिवाइड कर दो इस थ्री से, तो एट निकल के आ जाएगा। सिंपल से ऐसा ही डिनोमिनेटर में करते हैं, सेवेंटी फाइव को डिवाइड कर दो इस फाइव से, तो फिफ्टीन निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो ये मेथड होता है यहाँ पर। तो चलिए ये भी हो गया हमारा, तो twenty four upon seventy five आया। अब इसका सिंपलेस्ट फॉर्म भी निकाल देते हैं, पूछा गया है यहाँ पर सिंपलेस्ट फॉर्म, तो simplest form of, simplest form of twenty four upon seventy five is क्या निकलेगा, तो देखिए twenty four upon seventy five लिखते हैं सबसे पहले तो। अब इसे हम क्या करेंगे, रिड्यूस करेंगे। रिड्यूस करते हैं तो करते करके देखते हैं एक बार कैसे रिड्यूस होता है। तो देखिए किससे रिड्यूस हो रहा है, तो सबसे पहले तो थ्री के टेबल से रिड्यूस हो रहा है, ठीक है। तो थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और three, three twenty five times, three to जा सिक्स एंड थ्री फाइव जा twenty five, eight upon twenty five और रिड्यूस हो रहा है क्या ये, मेरे को तो नहीं लग रहा और रिड्यूस हो रहा है। तो एट अपॉन ट्वेंटी फाइव इसका सिंपलेस्ट फॉर्म होगा। क्लियर है बात, कोई दिक्कत है? एट अपॉन ट्वेंटी फाइव ही होगा या और भी होगा बताओ। थ्री एट जा ट्वेंटी फोर हो गया, ठीक है, और थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, एट और ट्वेंटी फाइव। अब एट और ट्वेंटी फाइव तो हमारा रिड्यूस नहीं होता है, तो एट अपॉन ट्वेंटी फाइव ही तो इसका आंसर होगा, ठीक है। तो एट अपॉन ट्वेंटी फाइव इसका सिंपल सा है आंसर होगा। क्लियर है? तो यहां पर हम लिख सकते हैं, ये देखिए थ्री अपॉन फाइव इंटू में यहाँ पर क्या आया हमारा एट अपॉन फिफ्टीन, तो यहाँ पर लिख लीजिएगा एट अपॉन फिफ्टीन इस बॉक्स के अंदर, और इस बॉक्स का जो सिंपलेस्ट फॉर्म आया twenty four upon seventy five, ठीक है। ओहो, इस बॉक्स का निकालना था अपने को, अपन ने इसका निकाल दिया, sorry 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 sorry, आपको इसका निकालना था, अभी अपन ने चेक किया ना, एक मिनट, इस बॉक्स का निकालना था आपको, तो एट अपॉन फिफ्टीन लिख लिया यहाँ पर। एट अपॉन फिफ्टीन का जो सिंपलेस्ट फॉर्म होगा वो क्या होगा, एट अपॉन फिफ्टीन का अगर हम सिंपलेस्ट फॉर्म निकाले तो एट अपॉन फिफ्टीन किसे रिड्यूस होता है क्या, देखिए यहाँ पर, ठीक है, हमने इसका सिंपलेस्ट फॉर्म निकाल दिया था जो कि गलत था, ठीक है। हमें निकालना किसका है, जो बॉक्स में वैल्यूज आई उसका ही तो निकालना, the simplest form. देखो पहले भी अपन ने फाइव अपॉन टेन का निकाला था, यहाँ पर भी, ठीक है। तो एट अपॉन फिफ्टीन का जब अपन सिंपलेस्ट फॉर्म निकालेंगे तो देखिए एट अपॉन फिफ्टीन किसी टेबल से रिड्यूस हो रहा है क्या, दोनों वैल्यूज रिड्यूस हो रही है किसी टेबल से, कॉमन टेबल से नहीं हो रही है ना, इसका मतलब है कि इसका सिंपलेस्ट फॉर्म होगा ही नहीं, ये का यही नंबर रहेगा। तो simplest form of eight upon fifteen is eight upon fifteen ही रहेगा, ठीक है। तो ये किसी से रिड्यूस नहीं हो रहा है, तो एट अपॉन फिफ्टीन हम लिख सकते हैं इसका आंसर।
क्लियर है बात? तो इस टाइप से इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना। तो कितना इजी क्वेश्चन था, सिंपल सा क्वेश्चन था। तो स्ट्रेटेजी आपको क्या लगानी है, बस यही लगानी है। इस देखिए यहाँ पर क्या था, यहाँ पर आपको बॉक्स में कोई वैल्यूज नहीं दी हुई थी और इसका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर आपको निकालना था। तो क्या करेंगे अपन, इसको 10 को डिवाइड करेंगे इस 2 से, डिवाइड वाला प्रोसेस, 10 को डिवाइड करिए 2 से तो आपकी ये वैल्यूज निकल के आ जाएगी। ऐसे सिमिलरली यहाँ पर 30 को डिवाइड करिए इस 3 से तो आपकी ये वैल्यूज निकल के आ जाएगी। ठीक है, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर निकल के आएगा, डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर निकल के आएगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.